नमस्कार एंड वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल इंग्लिस फर ओल दिस इज मनीश राय आज प्रस्तूत है वर्ग साथ से पाठ संख्या 13 जिसका नाम है रनिंग थू दरेन यानि बारिस हो रही है और होती बरसा में दोड़ना यह सुन करके मुझे अपना मिडल स्कूल याद आजाता है जहां हम लोग पढ़ाई करते थे जब छुट्टी होती थी और बारिस होती थी तो रुकने का नाम कौन ले सिधे बारिस से दोड़ते भींगते मजे करते हुए हम लोग अपने अपने घरों को आते थे सायद आप भ वर्ग सेबन से क्लास सेबन से चैप्टर थर्टीन देखते हैं रनिंग थ्रू दर रेन बचो सबसे पहले वार्मर को देखते हैं वार्मर कह रहा है कि हाउ डू यू फिल फिल का मतलब होता है महसूस करना हाउ डू यू फिल आप कैसा महसूस करते हो जब वर्सा होती है लिखर है how does your locality, street, city look, यानि आपका city, city मतलब सहर, street मतलब आपकी गली और locality मतलब आसपास, है ना how does your locality, street, city look, यानि आपका सहर, आपकी गली, आपका घर, आपका मुहला, how does look, कैसे दिखता है when it rains heavily, heavily का मतलब होता है जोरदार, जब जोरदार वर्सा होती है, for the whole day, for the whole day का मतलब होता है दिन भर, जी बच्चों, for the whole day का मतलब होता है दिन भर, यानि जब दीन भर वर्सा होती है, सूबा से लेकर के साम तक वर्सा होती है ना, तब आपका सहर, तब आपकी गली, तब आपका पर मुहला कैसे दिखता है आप imagine कीजिए आप कलपना कीजिए बच्चो आप इस तस्बीर को अपने मन में अपने दिल में अपने मस्तिस्क में अपने दिमाग में उके रिए कि आप कैसा फिल करते हैं और आपका गाउं आपका सहर आपकी गली आपका सड़क कैसे दिखता है जब दिन भर बारिस होती है बच्चों आईए इस कविता की अब शुरुवात होती है लिखा कि some are fond of sunshine जो fond of देख रहे हैं ना fond of का मतलब होता है का सौकीन जी बच्चों का सौकीन जैसे मुझे cricket खेलने का सौक है तो I am sorry I am fond of playing cricket है ना आपको फुटबॉल खेलने का सौक है तो वहीं बच्चों जाएगा fond of तो करा कि some are fond of यानि कुछ लोग सौकीन होते हैं sunshine का मतलब होता है धूप जी बच्चों sunshine का मतलब होता है धूप अर्थात कुछ लोग धूप के सौकीन होते हैं मतलब कुछ लोगों को धूप में बैठने पर बहुत आनंद की प्राप्ती होती है बहुत सुख़द एहसास होता है उन्हें बहुत मज़ा आता है तो यहाँ पे कभी ने कहा है कि some are fond of sunshine यानि कुछ लोगों को धूप का सौक होता है मतलब धूप में बैठने पर मज़ा आता है अच्छा लगता है well so am I हाँ मुझे भी कभी कहते हैं कि कुछ लोगों को धूप अच्छी लगती है some are fond of sunshine यानि कुछ लोगों को धूप अच्छी लगती है well, so am I ठीक है, मुझे भी धूप अच्छी लगती है कभी कहते हैं so am I, ये inversion है कह रहे हैं कि कुछ लोगों को धूप अच्छी लगती है अच्छी बात है, मुझे भी धूप अच्छी लगती है यह जो तू देख रहे हैं ना तू का मतलब होता है भी और रेन का मतलब होता है वचों वर्सा तो यहाँ पर कवी कह रहे हैं कि कुछ लोगों को धूप अच्छी लगती है मुझे भी धूप अच्छी लगती है बट आई लाइक दे रेन टू लेकिन मुझे वर्सा भी अच्छी लगती है मुझे बारिस भी अच्छी लगती है फॉलिंग फ्रॉम दे स्काई फॉलिंग का मतलब होता है फॉल मतलब होता है गिरना फ्रॉम का मतलब होता है से और स्काई मतलब आकास यहनि जब आकास से बार टप टप करके धरती पे गिरती है न तो उस बारिस को भी मैं इंज्वाय करता हूँ मुझे बारिस भी अच्छी लगती है कुछ लोगों को धूप पसंद है धूप मुझे भी पसंद है लेकिन आकास से गिर रही बारिस की भूंदे भी मुझे पसंद है कभी कह रहा है कहkek Kerry meant for when Mary April बच्चों, Mary का मतलब होता है happy, joyce यानि खुस यानि कभी जिस देश के है न वहाँ April के महीने में बारिस होती है वहाँ April के महीने में बारिस होती है लेकिन बच्चों अपने देश में April के महीने में ज़्ादा वरसा नहीं होती है अपने हाँ बारिस बच्चों जून, जुलाई, आउगस्त में होती है तो लिखा है कि for when, Mary, April, trips over जो trips over देख रहे हैं इसका मतलब होता है पट-पट, टप-टप की आवाज करते हुए गिरना जब बारिस की बुंदे हमारी धर्ती पे गिरती है तो टप-टप की आवाज होती है, टिप-टिप की आवाज होती है तो वही टिप-टप-टप की आवाज करते हुए गिरना को बोलते हैं trips over, तो यहाँ पे कभी कहते हैं कि for when, Mary, April यानि जब खुस अपरेल, trips over, यानि टप-टप आवाज करते हुए जब अपरेल के महीने में बारिस की बुंदे गिरती हैं, hills पे, किस पे, hills पे, मतलब पहाड़ी पे, and plane, plane का मतलब होता है समतल पे यानि जब समतल मैदान पे जब पहाडी पे अपरेल के महीने में जब टिप टिप करके बरसा की बुंदे गिरती है इजन्ट इट डिलाइट फुल है न यह आनंदायक इजन्ट इट डिलाइट फुल का मतलब होता है आनंदायक तो यहाँ पे कभी कह रहे हैं कि जब एपरेल के महीने में पहाडीयों के ऊपर समतल मैदानों के ऊपर टिप टिप करके बरसा की बुंदे गिरती है न इजन्ट इट डिलाइट फुल रनिंग थू दरेन तब बारिस में धमा चौकडी मचाना तब बारिस में दोड़ना तब बारिस में भींगना इजन्ट इडिलाइट फुल आनंद दायक है न मज़ा आता है न कि जब एपरेल के महीने में जब टिप टिप करके बारिस होती है पहाडीयों पे होती है समतल मैदानों में होती है और बारिस में भींगते हुए दोड़ना आनंद दायक है न यह आप से पूछ रहे हैं इस कभिता के कभी आगे करें कि bright-eyed little blossoms यानि चमकीली आखों की तरह bright मतलब चमकीला और little का मतलब होता है छोटा छोटा और blossoms का मतलब होता है birds जिसको आप कहते हैं कलियां यानि चमकीली आखों की तरह छोटी छोटी कलियां growing by the way पचो way का मतलब होता है रास्ता by का मतलब होता है कि ये बगल में या के किनारे और grow का मतलब होता है उगना तो आखों की तरह चमकीली छोटी छोटी कलियां जो सड़क के किनारे बढ़ती हैं उगती हैं look up ये कलियां हम लोगों को लूक अप मतलब देखती है आजवी पास देम पास का मतलब होता है गुजरना या बगल से निकलना तो यहाँ पे कभी कह रहा है कि एपरेल के महीने में जब पहाड़ियों के ऊपर समतल मैदान के ऊपर जब टप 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 करके बरसा होती है न और उस बरसा से हम लोग जब ग खेलते हैं कुदते हैं बारिस में तो बड़ा मज़ा आता है और उस दोरान हमारी चमकीली आँखों की तरह छोटी-छोटी कलियां पेड़ों पेखिलाती है जो पेड़ सड़क के किनारे होते हैं और वो कलियां लूक अप हम लोग को देखती है एजवी पास देम जब उनक को देखती हैं लौफिंगली टू से और हस हस करके हम लोगों से कहती है मजाकिया रूप से वे कलियां हमसे कहती हैं क्या कहते हैं सुनिए सो दस सावर्स हैज कोट यू अरे तुम लोगों को सावर ने सावर का मतलब होता है बारिस की बहुचारें बारिस की फुहार को सावर बोलते हैं तुवो कलियां हम लोगों से कहती हैं कि सावर्स हैज कोट यू अरे तुमको वरसा ने तुमको बरसा की फुहार ने तुम लो तुम्हारे बस की बात नहीं है वो कलिया कहती है कि so the sour has caught you यानि बरसा ने तुम लोगों को क्या कर लिया है पकड़ लिया है तुम लोग बारिस में घिर गए हो and escape is when when का मतलब होता है बचों बेयर्थ या बेकार और escape मतलब होता है बंचना तो वो कलिया कहती है कि अब इस बारिस से बंचना बेकार है तुम लोग लाख कोसिस कर लो अब बारिस से तुम लोगों को पकड़ लिया है तुम लोग बारिस में तरबतर हो जाओगे सर से लेकर के पाउं तक भींग जाओगे and escape is when और तुम लोग वर्सा से बंचना ही सकते तुमारी जो बंचने की कोसिस है न वो इस बैन यानि बेकार चली जाएगी वो कलिया हम लोगों से कहती है इसंट इडिलाइटफुल रनिंग थुरू दरेन फिर आगे कभी कहते हैं इसंट इडिलाइटफुल रनिंग थुरू दरेन हैना या अननदायक हैना या मज़ेदार हैना या खुसी देने वाला जब हम लोग बारिस में तरव बतर होते हुए भिंगते हुए सराबोर होते हुए हम लोग दोडते हैं और सड़कों पे धमा चौकडी मचाते हैं यहां कहने का मतलब आगे मैं समझाओंगा आगे यहां पे कभी कह रहे हैं कि पीटर पैटर इस देख रहे हैं बच्चों पीटर पैटर यह जो पीटर पैटर है न इसका मतलब होता है बच्चों टप टप की आवाज, जब बारिस की बूंदे धरती पे गिरती हैं, तो टप टप टिप टिप की आवाज होती है, उसी को बोलता है पीटर पैटर, और यह softly, यहनी बहुत आराम से बारिस की बूंदे धरती पे टप टप करके गिरती है, and Drip the Drops Around, सुनिए, Drip का मतलब होता है के गिरना और ड्रॉप्स का मतलब होता है पानी की बूंदे और एराउंड का मतलब होता है चारो और यानि जब आराम से पीटर पैटर बरसा होती है ड्रिप्स दड्रॉप्स एराउंड तब हमारे चारो और पानी की बूंदे क्या होती है गिरती है ड्रीप मतलब गिरना और drop मतलब पानी की बूंदे जब बारिस होती है तब हमारे चारो और पानी की बूंदे आकास से क्या होती है गिरती है while a peeping sunbeam और इसी बीच बच्चों जब बारिस होती है जब पानी की बूंदे आसमान से धर्ती पर गिरती है इसी बीच a peeping sunbeam peep का मतलब होता है ज्हाक जैसे बच्चों आप लोग भी खिड़की से ज्हाकते है परदे के पिछ से ज्हाकते है उसी को peep बोलते है और जो ये sunbeam लिखा है इसका मतलब होता है सूरज की रोसनी या सूरज की किरने यानि हमारे चारो तरव बरसा की बुंदे गिर रही होती है बारिस हो रही होती है उसी बीच ए पीपिंग सन्बीम उसी बीच जो सूर्य है बादलों के पीछे से छिप करके जाकते है यानि एक और बरसा होती है और उसी बीच कहीं थोड़ी सी रोसनी भी क्या होती है निकलती है ऐसा लग रहा है कि सूर्ज बादलों के बीच से जहां करके हमें क्या कर रहे हैं देख रहे हैं तो कभी कह रहे हैं कि जब चारों और बारिस होती है while a peeping sunbeam तब सूर्य जो है ना वो बादलों के पीछे से वो clouds के पीछे से पीप कर रहे होते हैं जहां कर रहे होते हैं यानि धरती पे बारिस के साथ साथ सूर्य की हलकी रोसनी भी पढ़ती है और जब वो रोसनी पढ़ती है तो वो gleads कर देती है gleads का मतलब होता है सोने का चादर चढ़ा देना यानि जब सूर्य की रोसनी पढ़ती है तो पूरी पृत्वी हमारी पीला पीला यानि सोने के रंग सी दिखाई पढ़ती है तो सोने के रंग सा दिखाई पढ़ना मतलब होता है कभर्त हिनली वित गोल्ड मतलब सोने की परत च क्या कर दिया गया च्छड़ा दिया गया है the scented ground scented का मतलब होता है सुगंधित और ground का मतलब होता है जमीन यानि बारिस के बीच जब सूर्य बादल से जहाकते है न तो उनकी रोसनी इस सुगंधित धरती को लगता है कि सोने के आबरन से क्या कर दी ढक दी बारिस सेंटेट इसलिए कहा गया है कि जब बारिस होती है जब बारिस के बूंदे धरती पे पड़ती है तो एक सौन्धी खुस्बू आती है धरती से तो इसलिए यहाँ पे उसको सेंटेट कहा गया है तो जब बारिस होती है तो सूर्य भी बादलों के पीछे से जाकते हैं और उनकी रोसनी बच्चों नीचे सुगंधि धर्ती को लगता है कि सोने का परत क्या कर दी चढ़ा दी सेल्टर का मतलब होता है छूपने का जगा जब बारिस होती है तो कुछ लोग छूपने के लिए है घरों में सरण लेते हैं किसी पेंड के नीचे सरण लेते हैं या किसी भी सेड के नीचे सरण लेते हैं तो उसी सरण को बोलते हैं सेल्टर और नो हूएर का मतलब कहीं नहीं नियर मतलब अगल बगल अस, यहनी हमारे अगल बगल में छुपने का कोई अस्थान नहीं है, बारिस हो रही है, उसी भी सूर ये की किरने भी आसमान से जहांक रही है, और हमारी सुगंदित धर्ती को सोने के रंग का बना रही है, सेल्टर नो हुएर नियर अस, हमारे अगल बगल बारिस से बचने का कोई जगा नहीं है, अब बारिस से बचने का कोई चांस नहीं है, कोई औसर नहीं है, और बारिस से बचना भी कौन चा रहा है, जनाब, yet we don't complain, yet का मतलब होता है, फिर भी, हम लोग complain नहीं करते, फिर भी हम लोग शिकायत नहीं करते, यानि हम बच जब बारिस हो रही होती है तो कई आसपास में कोई सेल्टर नहीं है छुपने का कोई जगा नहीं है yet we don't complain कपड़े भींग रहे हैं भीगने दीजिये बस्ते भींग रहे हैं भीगने दीजिये किताबें भींग रही हैं भीगने दीजिये जूते भींग रहे हैं भीगने क्योंकि बारिस में भींगते हुए धमा चौकडी मचाना दोड के आगे वढ़ना खेल कूद करना बहुत ही आनंदायक होता है इसलिए पूरा सरीर तरबतर हो जाए ना हमें कोई सिल्टर चाहिए ना छुपने का आस्थान चाहिए और नहीं भींगने पे हमें कोई शिकायत हो होती है तो आई थिंक आपको भी बच्चों आप सेबन में पढ़ रहे हो आपकी उमर इस समय 12-13 बरस की होगी ठीक है तो आप भी इस कभिता को पढ़ें इसका आनंद लें और जब बारिस आये ना तो बारिस में भींगें और उस भींगने का भी आनंद लें I hope यह कभिता आपको पसंद आई होगी अगर कभिता पसंद आई हो तो प्ली जेनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें अपने मित्रों से भी सेर करें अपने सुझाओ भी दें और इस पर्टिकुलर वीडियो को स्वाप्त करने से पहले मेरे साथ बोलें जय हिंद